बाप नंबरी बेटा दस नंबरी एक हिंदी फिल्म है, लेकिन आज आपको हम बिहार के एक ऐसे बाप और बेटा की कहानी सुनाएंगे जिसको सुनकर आपको लगेगा कि वाकई में कोई आदमी वाकई में ऐसा हो सकता है कि बाप नंबरी हो और बेटा दस नंबरी। बाप और बेटे ने मिलकर एक स्कूल के बस को चुरा लिया और बाप इतना शातिर कि स्कूल के बस का नंबर प्लेट निकाल कर रख दिया और पूरे के पूरे बस को रीमॉडलिंग कराकर नए तरीके से तैयार करवाने के बारे में पूरा का पूरा योजना बना चुका था। इन बाप बेटों को जब बिहार पुलिस ने पकड़ा तो बाप और बेटे ने मिलकर कैसे बस को चुराया और उनकी योजना कैसे थी कि वो इतनी बड़ी गाड़ी को चुराकर सबसे छुपा कर रख लेंगे, यह सब कुछ आपको बताएंगे तो आप बिहार के बाप नंबरी और बेटा दस नंबरी की कहानी सुनकर हैरान रह जाएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। बाप नंबरी और बेटा दस नंबरी आमतौर पर कहावत के तौर पर उपयोग किया जाता है। अब कहानी सुनिए कि राजधानी पटना से एक विद्यालय का बस चोरी हो जाता है। बताया जाता है कि पटना के बुद्धा कॉलोनी थाना के चकारम स्थित एक वहां पर प्राइवेट विद्यालय पड़ता है। उस प्राइवेट विद्यालय के स्कूल का बस चोरी हो गया। अब चूंकि विद्यालय का बस होता है तो वो पीले रंग का होता है। अब चोरी करने वाले बाप और बेटे ने कैसे चोरी किया, अब इसकी कहानी सुनिए। कहा जाता है कि जो बाप था जिसका नाम राजू प्रसाद है, वह पटना में ही रहता था और उसका एक बड़ा बेटा है जिसका नाम है राहुल कुमार। अब राहुल जो है वो पढ़ा लिखा है, राहुल बीटेक कर चुका है और राहुल का बाप मतलब कि राजू ट्रेवलर का ट्रेवलर चलवाता था, इस व्यापार से जुड़ा हुआ था। अब राजू और राहुल का एक बस जो है वो जल चुका था। अब राजू ने सोचा कि जब बस जल चुका है तो हम कोई दूसरा बस चुराएंगे और चुराए हुए बस को रीमॉडलिंग कराकर अपने पुराने बस के जैसा बना देंगे। अब पूरी प्लानिंग यह थी कि वो पटना से विद्यालय का बस चुरा कर लेकर चले जाते हैं। वो चले जाते हैं अरवल में। अरवल से पुलिस ने सब कुछ बरामद किया है। अब वहां पर क्या होता है तो वहां पर राजू बस को ले जाकर एक जगह पर खड़ा कर देता है अपने घर से कुछ दूरी पर। वहां से जो पिछला बस उसका जल चुका था उसका इंजन नंबर, चेचिस नंबर, वह सब कुछ अपने कागज के हिसाब से तैयार रखता है कि जो नया बस है उसका इंजन नंबर, चेचिस नंबर सब कुछ पुराना बस वाला लगवा देगा, नंबर प्लेट अपने पुराना बस वाला लगवा देगा और बस का रीमॉडलिंग करवा देगा। रीमॉडलिंग का मतलब कि बस को नए कलर से पेंट करवा देगा, बस में कुछ बदलाव करवा देगा और इसके बाद जो चोरी का बस है वो चोरी का बस उसका अपना बस बन जाएगा। लेकिन हुआ क्या कि राजू और राजू का बेटा राहुल दोनों जब बस चुराने के लिए गए तो जिस वक्त पर बस को चुराया गया उस वक्त पर पुलिस ने जांच किया कि आखिरकार वहां पर कौन सा मोबाइल नंबर एक्टिव था। मोबाइल नंबर पुलिस के पकड़ में आया। इसके बाद उस मोबाइल नंबर के पीछे पुलिस पड़ी और इसके बाद धीरे धीरे सारा का सारा माजरा सामने आया। और जब पुलिस ने पूरी कहानी सबको सुनाई तो सबका होश उड़ गया कि बाप और बेटे ने मिलकर एक विद्यालय के बस की चोरी कर ली। कोई छोटी मोटी गाड़ी चोरी होती है तो लोगों को समझ में आता है, लेकिन पूरा का पूरा बस चोरी हो गया और बाप और बेटा ने मिलकर पूरी प्लानिंग कर ली थी कि अब उस बस को अपना बस बना लेंगे। बाकी हमने कहानी आप तक पहुंचा दी है, आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और अपडेट निकल कर आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।